Hello to all students and welcome to my channel. RPSC first grade aspirants के लिए, नीट एस्पायरेंट्स के लिए और पीजीटी बायोलॉजी एस्पायरेंट्स के लिए मैं आज सेकंड वीडियो लेकर आया हूं। विशेष रूप से हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो मैंने बनाया है। इसमें आज मैं टेक्सोनॉमी से, वर्गीकी से जो सेकंड टॉपिक है RPSC first grade syllabus के अकॉर्डिंग Biodiversity या जैवविविधता, उसे डिस्कस करने वाला हूं। तो आइए स्टूडेंट्स हम शुरू करते हैं जैवविविधता। सबसे पहले हम जैवविविधता या Biodiversity से क्या तात्पर्य है उसे समझते हैं। पृथ्वी के समस्त आवासों में पाए जाने वाले समस्त सजीवों को, या हम मोटा मोटा यूं कह सकते हैं कि इस पृथ्वी पर जितने भी जीवित जीव हैं उन सभी की जो विविधताएं हैं उसे ही हम जैवविविधता कहेंगे। जैविक विविधता शब्द का सबसे पहले प्रयोग, जैवविविधता शब्द बाद में काम में लिया गया, सबसे पहले जैविक विविधता शब्द का प्रयोग किया गया, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। और इस शब्द का प्रयोग करने वाले दो साइंटिस्ट थे, ई नॉर्स और आर ई मैकमैनस। सन 1980 में इन्होंने सबसे पहले जैविक विविधता शब्द का प्रयोग किया था। तो आरपीएससी में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं, आगे भी पूछे जाएंगे कि जैविक विविधता शब्द सबसे पहले किन साइंटिस्ट ने दिया। तो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी बिल्कुल अच्छे से इसे याद करेंगे कि ई नॉर्स और आर ई मैकमैनस ने 1980 में बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी या जैविक विविधता शब्द दिया। फिर आ जाते हैं हम जैव विविधता शब्द के ऊपर। तो ये जो टर्म है जैवविविधता या Biodiversity, इसे सबसे पहले देने वाले जो वैज्ञानिक थे उनका नाम था वाल्टर जी रोजन, 1985। और ये क्वेश्चन रिसेंटली रीट 2021 की परीक्षा में पूछा गया है कि जैवविविधता शब्द किस साइंटिस्ट के द्वारा दिया गया है। तो वाल्टर जी रोजन आप याद रखेंगे डियर स्टूडेंट्स। आगे देखिए, आगे हम भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण, जिसे हम बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया कहते हैं, और भारतीय प्राणी सर्वेक्षण जिसे हम जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कहते हैं। तो भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण ने 4500 वन्य पादप जातियां इंडिया के अंदर बताई है और लगभग 77,000 वन्य प्राणी जातियां इंडिया के अंदर जेडएसआई ने बताई है या जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने बताई है। जो आपका बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया है वो पादपों से संबंध रखेगा और जो आपका प्राणी सर्वेक्षण विभाग है या जेडएसआई है वो जंतुओं की जातियों से संबंध रखता है। तो बिल्कुल आप ये डाटा याद रखेंगे। ये डाटा वन्य पादप जातियों और वन्य प्राणी जातियों का है और विश्व की कुल ज्ञात वन्य जीव जातियों का ये 6.5% है जो इंडिया में मिलता है। तो बिल्कुल आप अच्छे से इसे याद करेंगे। जो बीएसआई है या बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, इसकी स्थापना 1890 में की गई थी और इसका मुख्यालय कोलकाता है। इसी प्रकार से जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना 1916 में हुई और इसका मुख्यालय भी कोलकाता में आता है। अभी तक लगभग 1.7 टू 1.8 मिलियन जातियों को डिस्क्राइब किया जा चुका है, यानी आज की तारीख में जो ज्ञात जातियां हैं उनकी संख्या 1.7 टू 1.8 मिलियन है। तो बिल्कुल आप इस डाटा को याद रखेंगे। एक पारिस्थितिक विज्ञ है रॉबर्ट मे, इनके अनुसार कुल जातियों की संख्या 70 लाख या 7 मिलियन हो सकती है। तो बिल्कुल रॉबर्ट मे के अनुसार कुल जातियों की संख्या भी पूछी जा सकती है, क्योंकि ये हमारी एनसीईआरटी ट्वेल्थ की बुक में दिया हुआ है। भारत की भूमि का जो क्षेत्र है वो विश्व की भूमि का 2.4% है, लेकिन वैश्विक जातीय विविधता यहाँ पर 8.1% पाई जाती है। इसीलिए भारत को 12 महाविविधता देशों में शामिल किया गया है। जैवविविधता में देखिए स्टूडेंट्स, विशेष रूप से जंतुओं में हम कीट की बात करते हैं तो कीट वर्ग जो है वो सबसे समृद्ध जातीय वर्ग है। संपूर्ण जातियों का 70% जो है वो कीट बनाते हैं। इसी प्रकार से संसार में जो कवकों की जातियां हैं उनकी कुल संख्या मछली, उभयचर, सरीसृप और स्तनधारियों की सभी जातियों को मिला दें उनसे भी अधिक है। तो बिल्कुल आप ये छोटे-छोटे से जो डाटा है, पॉइंट्स है, उन्हें नोट करते हुए चलेंगे, अपने नोट्स बनाएंगे ताकि आप लोगों को फ्यूचर में बिल्कुल तैयार नोट्स मिल जाएंगे। आगे कुछ पाई डायग्राम यहाँ पर दिखाए गए हैं, इनको देखकर आप बिल्कुल पता कर सकते हैं। इन पाई डायग्राम में, इसमें जैसे आपको इंसेक्ट सबसे ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे आपको फिशेस सबसे ज़्यादा नज़र आ रही है, यहाँ पे एंजियोस्पर्म और फंजाई, और फंजाई और एंजियोस्पर्म में भी एंजियोस्पर्म जो है वो हाईली डाइवर्स ग्रुप है। तो बिल्कुल आप अच्छे से इसे याद करेंगे डियर स्टूडेंट्स।
आपको पाई डायग्राम बनाकर किसी भी वर्ग का जो प्रतिशत है या जो पार्ट है वो पूछा जा सकता है, तो आप पाई डायग्राम को बहुत अच्छे से याद करेंगे। जैसे आपको यहाँ पे मोलस्का दिख रहा है तो ये मोलस्का के लिए हो गया, ये क्रस्टेशियंस के लिए हो गया, ये अदर एनिमल्स के लिए हो गया, ये इंसेक्ट के लिए हो गया। तो मान लो मैं यहाँ पे ए कर दूँ और फिर आपसे पूछूँ कि ए जो है वो किस वर्ग के लिए है, तो आपका आंसर जाएगा इंसेक्ट्स के लिए है। इसी प्रकार से फिशेस के लिए, इसी प्रकार से आप देखिए फिशेस के लिए ये हो जाएगा, मैमल्स के लिए, बर्ड्स के लिए, रेप्टाइल्स के लिए और एम्फीबियंस के लिए, मॉसेस के लिए, फर्न्स के लिए, एंजियोस्पर्म्स के लिए, लाइकेंस के लिए, एल्गी के लिए और फंजाई के लिए। तो एंजियोस्पर्म के बाद जो डाइवर्स ग्रुप आएगा वो फंजाई आएगा। बिल्कुल आप दोनों डाइवर्स ग्रुप को बहुत अच्छे से याद करेंगे। तो ये पाई डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति की बात करें तो पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति लगभग 3.5 अरब वर्ष पूर्व हुई थी, इसे भी आप याद रखेंगे। भारत में प्रचुर मात्रा में विशेष क्षेत्रीय प्राणी जात और वनस्पति जात पाया जाता है। एंडेमिक प्रजातियां इंडिया में खूब सारी पाई जाती है, तो ये एंडेमिक टर्म भी आप याद रखेंगे, जिसे हम विशेष क्षेत्रीय जातियां बोलते हैं। और इन जातियों से हमारा तात्पर्य है कि एक विशेष भौगोलिक क्षेत्र में मिलने वाली प्रजातियां जो कि केवल एक विशेष भौगोलिक क्षेत्र में ही पाई जाएगी, उन्हें हम एंडेमिक प्रजातियां बोलेंगे। वर्तमान में पृथ्वी पर विद्यमान जातियों की अनुमानित संख्या की यदि हम बात करें तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर रॉबर्ट मे की जो अनुमानित संख्या है वो सत्तर लाख या सात मिलियन है, वो आप अलग से याद करेंगे। जो हमने एक डाटा और पढ़ा one point five to one point seven million describe जातियों की संख्या है, उसे भी आप याद करेंगे। और जो अनुमानित जातियों की संख्या है, फिर से एक डाटा और आया है तो वो है पचास लाख पाँच मिलियन से लेकर पाँच करोड़ पचास मिलियन तक। तो ये एक अनुमानित डाइवर्सिटी है, Biodiversity है, जो कि इस पृथ्वी पर विद्यमान हो सकती है। तो आप क्वेश्चन जो आएगा उसे आप बहुत ढंग से पढ़ेंगे और उसके अकॉर्डिंग ही अपना आंसर अब देंगे। आगे चलते हैं डियर स्टूडेंट्स, आप देखिए फिर हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ आते हैं तो जैवविविधता में क्या फ़र्क पड़ता है उसकी भी बात कर लेते हैं। तो जब भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ हम जाएंगे तो जो जाति की विविधता है वो कम होती जाती है, यानी ध्रुवों की तरफ Biodiversity घटती जाएगी। और ध्रुवों से यदि आप भूमध्य रेखा की तरफ आएंगे, पोल से आप इक्वेटर की तरफ आएंगे, तो जो जाति की विविधता है वो बढ़ती जाएगी। तो ये भी बहुत अच्छा पॉइंट है और इसे पूछा भी गया है कितने एग्जामिनेशन में। दक्षिणी अमेरिका के उष्णकटिबंधीय वर्षावन, जिन्हें हम अमेजोन रेन फॉरेस्ट कहते हैं, इनकी जैविक विविधता इस पृथ्वी पर सर्वाधिक होती है।
अमेजन वर्षावनों को पृथ्वी का फेफड़ा कहा गया है क्योंकि यहाँ पर घने जंगल है, घने वन है और इस पृथ्वी पर ऑक्सीजन का बहुत बड़ा भाग इन जंगलों के द्वारा बनाया जाता है, इसलिए अमेजन वर्षावनों को पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है। प्राकृतिक आवासों की क्षति व विखंडन, अब ये एक पॉइंट है कि जैवविविधता को सबसे ज़्यादा खतरा किसकी वजह से हुआ, तो प्राकृतिक आवासों की क्षति और विखंडन के कारण जो जैवविविधता है उसका ह्रास हुआ है या उसमें कमी आई है। जंतु और पौधे के विलुप्तीकरण का ये मुख्य कारण है। तो बिल्कुल आप इसे याद करेंगे कि जंतु और पौधों के विलुप्तीकरण का मुख्य कारण क्या है, तो प्राकृतिक आवासों की क्षति और विखंडन जैवविविधता में कमी का मुख्य कारण है। जैवविविधता के महत्व में हम देखते हैं कि जैवविविधता से हमें दवाइयाँ और औषधियाँ प्राप्त होती है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब देखिए कौन सा क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है। तो हम बात करते हैं अफीम। अफीम जो है वो पेपावर सोमनिफेरम प्लांट से प्राप्त होती है और इससे एक एल्कलॉइड मिलता है जिसे हम मॉर्फिन कहते हैं, और इस मॉर्फिन का प्रयोग दर्द निवारक के रूप में किया जाता है, दर्द निवारक पेन किलर के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। सिनकोना, सिनकोना लेडजीरियाना पौधे से सिनकोना मिलता है और इससे कुनीन औषधि बनाई जाती है जो कि मलेरिया के उपचार में काम में ली जाती है। टेक्सस, टेक्सस बकाटा प्लांट से प्राप्त होता है टेक्सोल, इससे औषधि बनाई जाती है और कैंसर के उपचार में, ये एंटी कैंसर ड्रग है, कैंसर के उपचार में काम में ली जाती है। डिजिटेलिस परपुया प्लांट का साइंटिफिक नेम है, डिजिटॉक्सिन इससे औषधि बनती है और हृदय रोग के लिए उपयोगी है। होमोलेंथस न्यूटॉन्स प्रोस्टेटिन इससे बनाया जाता है और एड्स के लिए उपयोगी है। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट प्लांट्स और उनसे मिलने वाली औषधियों के नाम मैंने यहाँ पे लिखे हैं स्टूडेंट्स, आप अच्छे से इन्हें याद कर लेना, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसी प्रकार से आगे हम सौंदर्य परक व सांस्कृतिक लाभ की भी बात करते हैं, जिसमें धार्मिक विश्वास आ जाता है। और धार्मिक विश्वास में हम तुलसी की पूजा करते हैं जिसका वैज्ञानिक नाम है ओसिमम सैंक्टम। पीपल की हम पूजा करते हैं जिसका वैज्ञानिक नाम है फाइकस रिलीजियोसा। और खेजड़ी, विशेष रूप से आप खेजड़ी पे ध्यान देंगे, राजस्थान में खेजड़ी की भी पूजा की जाती है और इसका साइंटिफिक नाम है प्रोसोपिस सिनरेरिया। तो बिल्कुल खेजड़ी हमारा राज्य वृक्ष भी है, राजस्थान का राज्य वृक्ष भी है। आगे हम लाल आंकड़ों की पुस्तक की बात कर लेते हैं। इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता रहा है। अभी रीट के एग्जामिनेशन में भी इससे पूछा क्वेश्चन पूछा गया था कि लाल आंकड़ों की जो पुस्तक है वो किसके द्वारा निकाली जाती है या प्रकाशित की जाती है। तो आप बिल्कुल आंसर याद रखेंगे डियर स्टूडेंट्स, IUCN। और IUCN की आपकी फुल फॉर्म हो जाएगी, देखिए International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, संगठन है, नेचर और नेचुरल रिसोर्सेज, प्राकृतिक और प्राकृतिक संसाधनों को कॉन्जर्व करने की, जिसका नया नाम विश्व संरक्षण संघ डब्ल्यू सी यू या वर्ल्ड कंजर्वेशन यूनियन कर दिया गया है। बिल्कुल आप याद रखेंगे। आईयूसीएन का जो प्रथम, प्रथम संस्करण है वो उन्नीस सौ तिरसठ में प्रकाशित किया गया था। तो कभी-कभी आरपीएससी के अंदर सन भी पूछ लिए जाते हैं, तो आप ये सन भी याद रखेंगे। लाल आंकड़ों की सूची का जो कंसेप्ट देने वाले साइंटिस्ट थे उनका नाम सर पीटर स्कॉट था, बिल्कुल आप याद रखेंगे। और आरपीएससी 2014 जो कॉलेज लेक्चरर का एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन आ चुका है कि लाल आंकड़ों की सूची का कंसेप्ट किसने दिया था, तो सर पीटर स्कॉट ने दिया था। आगे हम कुछ विलुप्त जातियों की बात कर लेते हैं जहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मॉरिशस, जिसका डोडो पक्षी विलुप्त हो चुका है और इसे अभी latest RPSC assistant professor zoology 2021 में पूछा गया है। अफ्रीका का क्वेगा, ऑस्ट्रेलिया में थाइलेसिन और रूस में स्टेलर समुद्री गाय और बाघ की तीन उप-, उपजातियां बाली, जावा और कैस्पियन, ये सभी विलुप्त हो चुके हैं। तो ये सभी नई जातियां जो विलुप्त हो चुकी है, आपसे क्रॉस मैच वाला क्वेश्चन भी यहाँ से किया जा सकता है। तो बिल्कुल आप अच्छे से याद करेंगे कि कौन-कौन सी जो जातियां हैं वो भी रिसेंटली विलुप्त हुई है। आगे हम देखते हैं संकटग्रस्त जीवों की महत्वपूर्ण श्रेणियां। इन श्रेणियों से भी आपको क्वेश्चन मिल सकता है। तो गंभीर रूप से जो संकटग्रस्त जीव हैं, उच्च जोखिम के कारण जाति के सभी सदस्य एक आवास में शीघ्र ही लुप्त हो जाएंगे, यानी इनको उच्च जोखिम है, इसीलिए जो उच्च जोखिम वाली जाति है उसको गंभीर रूप से संकटग्रस्त मानेंगे। इसी तरह से जोखिम वाली जो जाति है जो भविष्य में लुप्त हो सकती है उसको संकटग्रस्त कहेंगे, गंभीर रूप से नहीं बोलेंगे, संकटग्रस्त हम कहेंगे। और लगभग संकटग्रस्त वर्तमान में असहज जो है उसे लगभग संकटग्रस्त हम कह देंगे। और जो सुभेद्य या नाजुक है, जाति के आने वाले समय में समाप्त होने की संभावना है, यानी ऐसी जाति जो आने वाले समय में समाप्त हो सकती है उसे हम सुभेद्य या नाजुक कहेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, ये चार इंपॉर्टेंट कैटेगरीज है जिनसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आप बिल्कुल याद रखेंगे। गंभीर रूप से संकटग्रस्त, जैसे कि राजस्थान का राज्य पक्षी गोडावन इस श्रेणी में आता है, गंभीर रूप से संकटग्रस्त की श्रेणी में आता है। जो केवलादेव का साइबेरियन क्रेन है, सारस है, वो भी गंभीर रूप से संकटग्रस्त में आता है। इसी प्रकार से संकटग्रस्त की भी हम बात करते हैं, बहुत सारे स्तनपायी है, पक्षी है जो संकटग्रस्त श्रेणी में आएंगे, लगभग संकटग्रस्त में आएंगे, सुभेद्य और नाजुक श्रेणी में आएंगे। तो आगे लाल आंकड़ों की पुस्तिका में कुछ भारतीय प्राणी जातियों को सम्मिलित किया गया है जो कि संकटग्रस्त है। उसमें आप देखिए, स्तनपायियों की हम बात करते हैं, स्तनधारियों की हम बात करते हैं। सबसे पहले ये मक्का का साइलेनस सिंह पुच्छी बंदर, ये एक इंडेंजर्ड प्रजाति है जो कि पश्चिमी घाटों में सदाबहार वन में पाई जाएगी। दूसरा अपने पास प्रेस बाइटिस गोई, इसे हम सुनहरा लंगूर कहते हैं और ये भी इंडेंजर्ड है यानी संकटग्रस्त है। असम और भूटान के हिमालय तराई क्षेत्रों में ये मिलता है। प्लेटिनिस्टा इंडी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय डॉल्फिन, और ये वल्नरेबल है यानी ये सुभेद्य या नाजुक जाति है। गंगा व ब्रह्मपुत्र नदियों में ये मिलती है। और इस पे क्वेश्चन कितनी बार आरपीएससी में पूछा गया है कि भारत का जलीय राष्ट्रीय स्तनधारी जीव कौन सा है। तो भारत का राष्ट्रीय जलीय स्तनधारी जीव जो है वो भारतीय डॉल्फिन है, प्लेटिनिस्टा इंडी है। प्लेटिनिस्टा आप याद रखेंगे, और ये वल्नरेबल है या सुभेद्य या नाजुक प्रजाति है। पेंथेरा लियो की हम बात करते हैं, एशियाई सिंह, जो कि गिर के जंगलों में या गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में पाया जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी, और अभी लेटेस्ट असिस्टेंट प्रोफेसर 2021 में से पूछा गया जूलॉजी के एग्जामिनेशन में। ये भी इंडेंजर्ड प्रजाति है। इससे हमारा मतलब है संकटग्रस्त, इंडेंजर्ड। पैंथेरा टाइग्रिस की यदि हम बात करें, बाघ जो कि संपूर्ण भारत में पाया जाता है और ये भी इंडेंजर्ड प्रजाति है। एलिफस मैक्सिमस भारतीय हाथी की हम बात करते हैं, इंडेंजर्ड है, उत्तर प्रदेश से मेघालय तक हिमालय की तराई में ये मिलता है, बिहार, उड़ीसा और दक्षिण के चार राज्यों में ये पाया जाता है। इक्वस हेमियोनस खुर, भारतीय जंगली गधे की हम बात करते हैं, ये थ्रिटन्ड है। थ्रिटन्ड से हमारा मतलब है, जैसा कि मैंने अभी ऊपर बताया कि जो थ्रिटन्ड है वो लगभग संकटग्रस्त में आ जाएगी, इसे हम थ्रिटन्ड बोल देंगे। तो ये लगभग संकटग्रस्त है, इक्वस हेमियोनस खुर, और ये कच्छ के रन गुजरात में पाया जाता है। सर सरक्स एलेप्स की हम बात करते हैं, हांगुल कश्मीरी घाटी का उत्तरी भाग में ये मिलेगा, एक छोटा सा स्टैग हिरण होता है ये, जो कश्मीरी घाटी में पाया जाता है। अब कुछ पक्षियों की हम बात कर लेते हैं जो संकटग्रस्त है, एंडेंजर्ड श्रेणी में आते हैं। कैरिना स्कुटुलाटा, सफ़ेद पंखों वाली जंगली बतख है ये, असम के पूर्वी जिलों में व अरुणाचल प्रदेश में ये पाई जाती है। और कैटरियस बलीची, चिर फिजेंट इसे हम कहते हैं, ये भी इंडेंजर्ड है, जो कश्मीर, हिमालय प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, गढ़वाल और कुमाऊं क्षेत्रों में मिलती है। तो डियर स्टूडेंट्स, आप अपने नोट्स तैयार करते हुए चलिए, और ये कुछ प्रजातियां यहाँ पे मैंने दिखाई है जिनसे क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आगे हम चलते हैं।
आगे देखिए, हम विदेशी जातियाँ या एग्जॉटिक स्पीसीज की बात करते हैं। तो एग्जॉटिक स्पीसीज या विदेशी जातियों से हमारा मतलब है कि ऐसी बाहरी जातियाँ जो कि किसी पर्टिकुलर प्लेस पर या स्थानीय जातियों के साथ मिल जाती है और उन्हें नुकसान पहुंचाती है। जैसे कि कुछ उदाहरण से हम इसे समझ सकते हैं। नील नदी की मछली नाइल पर्च को पूर्वी अफ्रीका की विक्टोरिया झील में छोड़ा गया। तो इस नाइल पर्च ने सिचलिड मछलियों की 200 प्रजातियों को विलुप्त कर दिया। तो यहाँ पर नील नदी की जो मछली है नाइल पर्च, वो एक विदेशी जाति है और इसे जब पूर्वी अफ्रीका की विक्टोरिया झील में छोड़ा गया तो जो वहाँ की स्वदेशी जाति थी सिचलिड मछली, उसको इस विदेशी जाति ने नुकसान पहुँचाया। इसी प्रकार से हम गाजर घास पार्थिनियम की बात करते हैं। इनके जो नाम है साइंटिफिक नेम वो आप याद रखेंगे। लेंटेना एक प्रकार की घास है। हाइसिंथ या आइकोनिया या जलकुंभी की हम बात करते हैं, जैसे बंगाल का आतंक कहते हैं, क्योंकि बंगाल जो हमारा वेस्ट बंगाल है वहाँ पर पानी के अंदर ये भयंकर रूप से फैली हुई है। ये विदेशी जातियाँ भारतीय जातियों को बहुत ऐसे नुकसान पहुँचा रही है। तीसरा एक एग्जाम्पल और देखते हैं, अफ्रीकन कैटफिश, जिसका नाम है क्लेरियस गेरिपाइनस। बिल्कुल आप याद रखेंगे इसे, अफ्रीकन कैटफिश जो हमारी नदियों में छोड़ा गया है, लेकिन अब ये हमारी नदियों की जो मूल अशल्कमी कैटफिश जातियों के लिए खतरा बन गया है। तो बिल्कुल हमारी जो कैटफिश जातियां हैं हमारे नदियों में पाई जाने वाली, उसके लिए ये अफ्रीकन कैटफिश जो है वो खतरा बन गई है। तो इस प्रकार से विदेशी जातियां स्थानीय जातियों को नुकसान पहुंचाती है। विदेशी जातियों को हम एग्जॉटिक स्पीसीज बोलते हैं, बिल्कुल आप याद रखेंगे। फिर एक नोट यहाँ पर मैंने डाला है, रेड डाटा बुक, लाल सूची की जो पुस्तिका है आईयूसीएन उसे निकालती है, और आईयूसीएन का भी उत्तरजीविता सेवा आयोग, जिसे हम सर्विस सर्वाइवल सर्विस कमीशन कहेंगे, उसके द्वारा यह प्रकाशित की जाती है। आईयूसीएन के उत्तरजीविता सेवा आयोग के द्वारा इसे प्रकाशित किया जाता है। विलुप्ति के विलुप्ति के कगार पर प्रमुख भारतीय पादप जातियों की भी हम बात कर लेते हैं। तो कॉमिफेरा वाइटाई, गुग्गल जिसे हम कहते हैं, ये बर्सरेसी फैमिली का मेंबर है, राजस्थान और गुजरात में मिलता है। रोजा इन्वोलुक्रेटा, जंगली गुलाब, रोजेसी फैमिली का मेंबर है, ये भी राजस्थान और गुजरात की दो पादप जातियां जो कि विलुप्ति के कगार पर है। नेपेंथीस खासियाना की हम बात करते हैं, इसे हम घट पादप बोलते हैं, नेपेंथेसी फैमिली का ये मेंबर है। एक प्रकार का इंसेक्टिवोरस प्लांट है जो कि खासी हिल या खासी पहाड़ियों में पाया जाता है, हिमालय की खासी पहाड़ियों में, और ये भी विलुप्ति के कगार पर। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है आरपीएससी में पहले भी, आप इसे याद करेंगे। राउल्फिया सर्पेंटिना की हम बात करते हैं, सर्पगंधा, जो कि एपोसाइनेसी फैमिली का मेंबर है और इसकी जड़ से जो औषधि बनती है उसे उच्च रुधिर दाब को कम करने में काम में लिया जाता है, और ये भी आपकी एक विलुप्ति के कगार वाली पादप जाति है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये कुछ पादपों की जातियां हैं जिसे आप अच्छे से याद करेंगे। जैवविविधता के तप्त स्थल की भी हम बात कर लेते हैं, हॉट स्पॉट से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कंसेप्ट ऑफ हॉट स्पॉट, जो तप्त स्थल का कंसेप्ट है वो नॉर्मन मायर्स के द्वारा उन्नीस सौ अट्ठासी में दिया गया। ये लेटेस्ट अभी रीट 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है। तप्त स्थल हम कहने कहेंगे, तप्त स्थल में जीव जातियों की अत्यधिक बहुतायतता मिलती है, यानी ऐसे क्षेत्र जहाँ पर जीव जातियाँ अत्यधिक बाहुल्य में मिलेगी। क्षेत्र विशेषी जातियों की अधिकता होगी, यानी एंडेमिक प्रजातियाँ या क्षेत्र विशेषी जातियाँ यहाँ पर पाई जाएगी, यानी विशेष जातियाँ यहाँ पर मिलेगी जो दूसरी जगह नहीं मिलेगी। जीव जातियों के अस्तित्व पर निरंतर बढ़ता संकट, और यहाँ पर जो जीव जातियाँ हैं उनके अस्तित्व पर बहुत बड़ा संकट पाया जाएगा। मायर्स ने सन 2000 में विश्व के चौंतीस हॉट स्पॉट्स को चिन्हित किया है, उसमें से तीन इंडिया के अंदर है, पश्चिमी घाट, पूर्वी हिमालय और इंडो बर्मा। बिल्कुल आप अच्छे से इसे याद करेंगे, क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। आगे हम जैवविविधता के संरक्षण की बात करते हैं और आरपीएससी में कई बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। दो प्रकार से हम जैवविविधता का संरक्षण कर सकते हैं, इन सिटू स्वस्थानीय, जैसा कि नाम से आपको लग रहा है कि जीवों को उनके प्राकृतिक आवास में यदि हम संरक्षित कर दें तो उसे हम इन सिटू या स्वस्थानीय संरक्षण कहेंगे। इसमें जैवमंडल संरक्षित क्षेत्र आ जाएंगे, बायोस्फीयर रिजर्व्स आ जाएंगे, नेशनल पार्क्स आ जाएंगे, राष्ट्रीय उद्यान आ जाएंगे, अभ्यारण्य आ जाएंगे और पवित्र वन आ जाएंगे। तो ये एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, आप बिल्कुल अच्छे से इन्हें याद करेंगे कि स्वस्थानीय संरक्षण में कौन-कौन से उदाहरण आते हैं। और बाह्य स्थानीय संरक्षण की हम बात करें, जिसे हम एक्स के टू संरक्षण कहेंगे, एक्स सी टू, यानी जीवों को उनके प्राकृतिक आवास में संरक्षित ना करके कृत्रिम आवास में आप संरक्षित कर रहे हैं, तो इसमें आपके वानस्पतिक उद्यान आ जाएंगे, बॉटनिकल गार्डन्स, जंतुआलय आ जाएंगे, चिड़ियाघर आ जाएंगे, संरक्षण अड्डे तथा क्षेत्र आ जाएंगे, जीन बैंक आ जाएंगे, जनन द्रव्य बैंक आ जाएंगे, बीज बैंक आ जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, ये एक्स सी टू या बाह्य स्थानीय जैवविविधता संरक्षण के साधन हो जाएंगे। बिल्कुल आरपीएससी यहाँ से क्वेश्चन करती है। वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम सितंबर 9 1972 को लागू किया गया और इसमें संशोधन हुआ था 1991 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है। संसार का प्रथम नेशनल पार्क अमेरिका का येलोस्टोन नेशनल पार्क है। भारत का प्रथम national park Jim Corbett national park जो कि नैनीताल उत्तरांचल में है। ये क्वेश्चन भी आरपीएससी में पूछा जा चुका है। भारत का सबसे बड़ा tiger reserve Nagarjuna Sagar Srisailam sanctuary Guntur Andhra Pradesh है। ये 2014 वाली RPSC First Grade का क्वेश्चन है, बिल्कुल आप अच्छे से इसे वापस याद करेंगे। और भारत का सबसे छोटा टाइगर रिजर्व रणथंभौर सवाई माधोपुर राजस्थान है। नंदनकानन चिड़ियाघर की यदि हम बात करें जो कि भुवनेश्वर उड़ीसा में है, ये सफ़ेद टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। नॉर्थ सुंदरवन वेस्ट बंगाल में है और ये भी टाइगर के लिए फेमस है। तो आप सुंदरवन और नंदनकानन दोनों को अच्छे से याद रखेंगे। सुंदरवन वेस्ट बंगाल में है और टाइगर के लिए फेमस है, और नंदनकानन चिड़ियाघर भुवनेश्वर उड़ीसा में है और वाइट टाइगर के लिए फेमस है। भारत में जैवविविधता संरक्षण अधिनियम 2002 में लागू किया गया और यह क्वेश्चन भी आरपीएससी कॉलेज व्याख्याता में 2014 में पूछ लिया गया है, तो बिल्कुल ये क्वेश्चन वापस रिपीट हो सकता है, आप याद रखेंगे। मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम 1971 में शुरू किया गया और बायोस्फीयर रिजर्व स्कीम 1986 में चालू हुई। साइलेंट वैली पालाघाट क्षेत्र केरल में है और ये उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन का एग्जाम्पल है। इसे राष्ट्रीय सुरक्षित वन घोषित किया गया है और वन संरक्षण से ये संबंधित घाटी है या वैली है। Bird man of India doctor Salim Ali को कहा जाता है। रीट का क्वेश्चन अभी रीट में पूछा गया है ये। इन्होंने केवलादेव भरतपुर में पक्षियों पर कार्य किया है और यहाँ पर सलीम अली एंटरप्रेन्योर सेंटर भी है। तो बिल्कुल आप याद रखेंगे, सलीम अली एंटरप्रेन्योर सेंटर तो केवलादेव भरतपुर में है, लेकिन सलीम अली बर्ड सेंचुरी जो है वो गोवा में है। तो कंफ्यूज नहीं होंगे स्टूडेंट्स। आगे देखिए, सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो नीलगिरी बनाया गया था 1986 में। मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम जो 1971 में लॉन्च हुआ था, उसके तत्वाधान में सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व नीलगिरी 1986 में बनाया गया था। और नीलगिरी जो है वो केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु का भाग है, यानी इन तीनों राज्यों के भाग को मिलाकर नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व बनाया गया था 1986 में। केवलादेव भरतपुर साइबेरियन क्रेन या सारस के लिए विश्वविख्यात है। रेड पांडा एक संकटग्रस्त जाति है जो कि कंचनजंगा सिक्किम बायोस्फीयर रिजर्व में पाई जाती है। कंचनजंगा एक बायोस्फीयर रिजर्व है जो कि सिक्किम में है। ग्रेट इंडियन बस्टार्ड गोडावन, इसका साइंटिफिक नेम कैरियोटिस नाइग्रिसेप्स है। ये राजस्थान का राज्य पक्षी है और ये गंभीर रूप से संकटग्रस्त है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज है। बिल्कुल आप अच्छे से इसे याद करेंगे कि गंभीर रूप से संकटग्रस्त कौन सा पक्षी है राजस्थान का, तो ग्रेट इंडियन बस्टार्ड। और साइबेरियन क्रेन भी क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज है। एक सींग वाले गैंडे के लिए, राइनोसेरोस के लिए कौन फेमस है? तो काजीरंगा, जो कि आसाम का नेशनल पार्क है। सिमलीपाल नेशनल पार्क या सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व उड़ीसा में है और इसे सेट एग्जाम 2012 में पूछा गया था कि सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ है, उड़ीसा में है। सबसे बड़ा national park Hemis national park Ladakh में है। सबसे छोटा national park South Button Island Andaman Nicobar का नेशनल पार्क है। पंजाब एक ऐसा राज्य है जहाँ पर कोई नेशनल पार्क नहीं है। फर्स्ट बर्ड सेंचुरी जो इंडिया में बनाई गई थी कुमाराकोम केरल में है। रामसर समझौता या रामसर कन्वेंशन वेटलैंड्स को संरक्षित करने के लिए ईरान के शहर रामसर में उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था। और राजस्थान में दो रामसर साइट है, एक सांभर झील और एक केवलादेव। चिल्का लेक उड़ीसा की रामसर साइट है। विश्व वेटलैंड दिवस दो फरवरी को मनाया जाता है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये जो पॉइंट्स है ये सारे क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जा सकते हैं। बायोस्फीयर रिजर्व में आप देखिए तीन जोन होते हैं। जो कोर क्षेत्र है उसमें ह्यूमन एक्टिविटी प्रोहिबिटेड है, वहाँ पर कोई ह्यूमन एक्टिविटी नहीं होती है। जो बफर क्षेत्र है दूसरा वाला आपको नज़र आ रहा है, उसमें ह्यूमन कुछ क्रियाकलाप कर सकता है, और जो बाहर वाला मैनिपुलेटिंग या ट्रांजिशन जोन है वहाँ पे ह्यूमन बहुत सारे क्रियाकलाप कर सकता है। तो इन तीनों जोन से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बायोस्फीयर रिजर्व के जोन है। रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस ये देने वाले थे पॉल एलरिक, और पॉल एलरिक ने बताया था कि मान लेते हैं कि एक पारिस्थितिकी तंत्र जो है वो पूरा एक एरोप्लेन की तरह है, और हर एक यात्री जब इस एरोप्लेन में बैठता है और उतरता है तो वो एक कील को निकाल लेता है एरोप्लेन से। तो प्रारंभिक अवस्था में एरोप्लेन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन जब बहुत सारी कीलें निकाल दी जाएगी तो एरोप्लेन जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो उसी प्रकार से जो पारिस्थितिकी तंत्र है उसमें से अगर एक दो जातियाँ नष्ट हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन बहुत सारी जातियाँ विलुप्त हो जाएगी तो पूरा का पूरा जो पारिस्थितिकी तंत्र है वही ख़त्म हो जाएगा। इसे रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस बोला जाता है और ये पॉल एलरिक द्वारा दी गई थी। अंतर्राष्ट्रीय जैवविविधता दिवस 22 मई को मनाया जाता है। रीट 2021 का क्वेश्चन है, बिल्कुल आप याद रखेंगे। और नेशनल जैवविविधता जो दिवस है वो 28 फरवरी को मनाया जाता है। पृथ्वी दिवस की हम बात करते हैं तो 22 अप्रैल को मनाया जाता है। सॉरी, यहाँ पे मैं एक सुधार करना चाहूँगा। नेशनल Biodiversity डे भी 22 मई को ही मनाया जाता है और 28 फरवरी को नेशनल साइंस डे मनाया जाता है। जो विज्ञान दिवस है वो 28 फरवरी को मनाया जाता है। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है, जो कि रीट 2021 में पूछा गया था। विश्व ओजोन दिवस सोलह सितंबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड एनिमल डे 4 अक्टूबर को मनाया जाता है और नेशनल एनवायरनमेंट डे 2 दिसंबर को मनाया जाता है। और इंटरनेशनल एनवायरनमेंट डे जो है वो 5 जून को मनाया जाता है। बिल्कुल आप अच्छे से इसे याद करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आरपीएससी में जो इम्पोर्टेंट डेज है वहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं। तो आप ये सारे डेज और उनकी जो तिथियाँ हैं, दिनांक है, याद रखेंगे। Thanks a lot. ये आज का दूसरा वीडियो है जो कि मैंने हिंदी मीडियम से तैयारी करने वाले RPSC first grade aspirant के लिए बनाया है और मैं आशा करता हूँ कि आप लोग यहाँ से बहुत कुछ सीखेंगे। Thank you very much.